Hello friends, circle of education welcomes you. अपने रोमांटिक राइटर की सीरीज़ में आज हम Charles Lamb की बायोग्राफी बहुत ही डिटेल में अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले हम जॉन कीट्स, पीबी शैली और वर्ड्सवर्थ बहुत ही डिटेल में कवर कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के चेक कर लें, आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़रूरी होने वाली हैं। अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही हैं, नोट्स समझ आ रहे हैं तो वीडियोस को लाइक करें। आपकी जो भी ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में ज़रूर रखें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके सिलेबस में कोई भी राइटर दिया हुआ है तो आप उनकी बायोग्राफी को कभी भी इग्नोर ना करें, क्योंकि बायोग्राफी से क्वेश्चन हमेशा ही बनते हैं। तो बात करें अगर Charles Lamb की, तो ये भी रोमांटिक राइटर्स में सेकंड जनरेशन से बिलोंग करते हैं। यंगर जनरेशन भी बोल सकते हैं हम और सेकंड जनरेशन भी बोल सकते हैं। तो इनका जो ड्यूरेशन है वो 1775 से 1834 रहा है। बर्थ की बात करें अगर तो फरवरी 10 में इनका बर्थ हुआ था 1775 में इनर टेम्पल में, city of London UK. Death की बात करें अगर तो वो भी लंदन में ही हुआ था, दिसंबर 27 1834। रीज़न क्या था डेथ का, बहुत बार एग्जाम में आता है तो आपको ये याद रखना है कि ये गिर जाते हैं, ठीक है, गिरने के कारण इनको इन्फेक्शन हो जाता है, जिसको मेडिकल टर्म में उसको बोला जाता है एरिसिपेलस करके, तो इस वजह से इनकी डेथ हो जाती है। इसको भी हम आगे डिटेल पे डिस्कस करेंगे। पेरेंट्स का कई बार पूछ लिया जाता है तो इसलिए हमें पेरेंट्स का नाम भी याद रखना होता है। तो पेरेंट्स जो थे इनका नाम था जॉन लैम और जो मदर थी वो उनका नाम था एलिजाबेथ फील्ड या फिर लैम। तो जो इनके फादर थे उनका प्रोफेशन था क्लर्क थे वो। बहुत बारी फादर के प्रोफेशन पे क्वेश्चन बना है, तो ये क्लर्क थे। एजुकेशन की बात करें अगर तो इनके स्कूल का नाम क्रिस्ट हॉस्पिटल है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। कई बार एग्जाम में इनके स्कूल का नाम पूछा गया है और ऑप्शन में हॉस्पिटल देख करके बच्चे इसको इग्नोर कर देते हैं, इसको टिक नहीं करते हैं, लेकिन स्कूल का नाम ही क्रिस्ट हॉस्पिटल है, ठीक है। ये एक चैरिटी बोर्डिंग स्कूल था। और एस टी कॉलरिज यानी जो हमारे रोमांटिक राइटर हैं सैमुअल टेलर कॉलरिज, ये जो थे इनके क्लास फेलो थे। और जो लैम्ब है, जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया है कि ये younger generation romantic English poet थे, एसेइस्ट थे और क्रिटिक थे। चलिए अब डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो जो Charles Lamb होते हैं वो यंगेस्ट चाइल्ड होते हैं। इनकी सिस्टर का नाम होता है मैरी और ब्रदर का नाम होता है जॉन। बहुत बड़ी एग्जाम में क्वेश्चन बना है। देखो सिस्टर का नाम इसलिए है क्योंकि इन्होंने कोलैबोरेशन में बहुत वर्क लिखे हैं साथ में Charles Lamb और मैरी लैम्ब ने। और ब्रदर का नाम इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इनके फादर का नाम भी जॉन लैम्ब है और इनका जो ब्रदर हैं इनका नाम भी जॉन लैम्ब है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है इस पर।
तो 1791 में Charles Lamb को भी जो है अपॉइंट किया जाता है एज अ क्लर्क। कहाँ पे? साउथ सी हाउस में एक ब्रिटिश जॉइंट स्टॉक कंपनी होती है, वहाँ पे एज अ क्लर्क ये काम करते हैं। फिर 1792 में ये एज अ क्लर्क ज्वाइन करते हैं ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, और जब तक ये रिटायर नहीं हो जाते हैं तब तक वहाँ पे ये काम करते हैं। Charles Lamb का एक अनसक्सेसफुल लव अफेयर भी रहता है एन सिमोन के साथ। फ्रेंड्स, आपको ये इनकी बिलविड का नाम याद रखना है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो अनसक्सेसफुल लव अफेयर था किसके साथ? एन सिमोन के साथ। और ये जो इनका अफेयर है ना, ये हमें कहाँ पढ़ने को या देखने को मिलता है? तो इनकी एक नॉवल है a tale of Rosamund Grey, इसमें देखने को मिलता है। बाद में क्या होता है कि ये जो इनकी एन सिमोन होती हैं वो शादी कर लेती हैं, एक पॉन ब्रोकर होते हैं जिनका नाम होता है बार्ट्रम, आपको याद रखना है ये। 1795 में क्या होता है कि चार्ल्स को ना सिक्स वीक यानी मोर देन अ मंथ एक साइकियाट्रिक हॉस्पिटल हॉक्सटन में होता है, वहाँ पे स्पेंड करना पड़ता है क्योंकि इनके कुछ मेंटल इश्यूज रहते हैं। 1796 में क्या होता है, इनकी जो सिस्टर होती है ना मैरी, वो क्या करती है, पागलपन में ही जो इनकी मदर होती है मैरी और इनकी Charles Lamb की मदर का वो मर्डर कर देती हैं। ठीक है, तो ये जो ब्रदर सिस्टर है ना, दोनों में मेंटल इलनेस देखने को मिलता है, और जो सिस्टर मैरी है वो मैडनेस में अपनी ही मदर का मर्डर कर देती हैं। फिर 1819 में जब लैम 44 इयर्स के होते हैं, इनको दोबारा प्यार होता है, एक्ट्रेस होती हैं फैनी केली। इनका जो है आपको प्रोफेशन याद रखना है, क्या होती हैं बाय प्रोफेशन, ये एक्ट्रेस होती हैं। ठीक है, ये इनको प्रपोज करते हैं शादी के लिए, लेकिन ये मना कर देती हैं और लैम जो है वो कभी भी शादी नहीं करते, तो उनकी डेथ एज अ बैचलर ही होती है, कीट्स की तरह ही। और 1834 में इनकी डेथ हो जाती है, स्टेरो स्ट्रेप्टोकोकल इन्फेक्शन हो जाता है। होता क्या है कि ये गिर जाते हैं, इनको छोटी सी चोट आ जाती है और उसके बाद इनको इन्फेक्शंस वगैरह हो जाते हैं, तो इसकी वजह से इनकी डेथ हो जाती है 1834 में। राइटर्स के स्यूडोनेम पे बहुत बड़ी क्वेश्चन बना है फ्रेंड्स, तो आपको कभी भी इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए। तो ऐसे ही Charles Lamb का भी एक स्यूडोनेम होता है, वो क्या होता है, एलिया। तो ये जो इनका स्यूडोनेम एलिया है ना, जिसमें ये जिस नाम से ये पब्लिश करते हैं अपने वर्क, ये कहाँ से लेते हैं? तो एक इनका एक को वर्कर होता है साथ में, इटालियन क्लर्क होता है, जब ये एज अ क्लर्क काम करते हैं साउथ सी हाउस में, तो वहाँ पे इनका एक को वर्कर होता है, उसी के साथ ये काम करते हैं। तो ये वहीं से जो है नाम लेते हैं एलिया और अपना स्यूडोनेम रख लेते हैं। तो इनके जो एसेज वगैरह है ना, एसेज ऑफ एलिया, वो इसी स्यूडोनेम के अंडर पब्लिश होते हैं 1823 में। और एज अ पेन नेम ये हमेशा एलिया ही यूज़ करते हैं। इसमें खाली आपको इतना ही समझना है, बस आपको ये देखना है कि एसेज ऑफ एलिया जो है कहाँ पब्लिश होते हैं, लंदन मैगजीन में, और एडिटरशिप किसकी होती है, जॉन स्कॉट की होती है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि राइटर ने अपने करियर की शुरुआत कैसे करी थी, तो उन्होंने अपने लिटरेरी करियर की शुरुआत एज अ पोएट करी थी और उनका जो फर्स्ट पब्लिकेशन था वो 1796 में हुआ था, चार सोनेट्स थी, जिसका जो टाइटल था By Mister Charles Lamb of Indian House, sorry it's India House, जो कि अपीयर हुआ था Coleridge poem on various subjects, जो कि पब्लिश हुआ था 1796 में जोसेफ कॉटल से। लैम्ब का जो फर्स्ट इंडिपेंडेंट वर्क है, नोवेला मानी जाती है, वो कौन सी है? A tale of Rosamond Grey, जो कि 1798 में आई थी, सक्सेसफुल नहीं थी ये। इनकी अदर जो नॉवल थी वो थी old blind Margaret. Charles Lamb को पर्सनल एसेइस्ट भी बोला जाता है क्योंकि इनके एसेज जो थे ना वो बहुत ज़्यादा फेमस थे, ठीक है। और 1820 में क्या होता है कि लैम्ब और मेरी जो क्या करते हैं, मतलब ये जो भाई बहन होते हैं ना, एक गर्ल अडॉप्ट करते हैं 14 ईयर्स की, जिसका नाम होता है एमा इजोला। बहुत बड़ी एग्जाम में क्वेश्चन बना है, आपको याद रखना है कि एमा इजोला क्या होती है ना, इनके फादर की डेथ हो जाती है, तो क्या करते हैं कि Charles Lamb और मैरी लैम्ब ना उसको अडॉप्ट कर लेते हैं। और 1847 में मैरी जो इनकी सिस्टर है उनकी भी डेथ हो जाती है और उनको जो बरी किया जाता है ना अपने ब्रदर यानी Charles Lamb की ग्रेव के पास ही बरी किया जाता है। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में हम इनके जो वर्क्स हैं वो डिस्कस करेंगे। आज की इस वीडियो में हमने खाली बायोग्राफी को बहुत ही अच्छे से डिटेल में कवर किया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, आपके जो भी ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में रखें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.